पहले एग्जामिनेशन पर क्लिक करना है, फिर help manual, then first second वाला हमने चूज़ करना है help manual for new candidates. ये डाउनलोड पूछेगा, डाउनलोड पे क्लिक कर देना। यहाँ पे हमारा Help Manual डाउनलोड हो गया है। मैं Help Manual के थ्रू आपको बताऊंगा कि हमने अकाउंट कैसे क्रिएट करना है और कैसे रजिस्ट्रेशन करना है आगे। ये हमारा Help Manual डाउनलोड हो गया है फॉर न्यू कैंडिडेट्स। इसमें पूरी इन्फॉर्मेशन दी है, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है, आप डायरेक्ट डाउनलोड भी कर सकते हो। ठीक है, तो पहले हमने क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है, ऊपर लेफ्ट हैंड साइड दिया हुआ है यहाँ पे। ठीक है, उसके बाद हमने अपनी डिटेल फिल करनी है, जैसे नाम हो गया, ठीक है, middle name, last name and, uh, last में लॉगिन नेम हो गया, कुछ भी हम रख सकते हैं जैसे इन्होंने एग्जांपल दी हुई है वैसे। ठीक है, पासवर्ड रखना है, कंफर्म करना है, जैसे हम नॉर्मल कुछ भी आईडी वगैरह बनाते हैं तो वैसे ही सब कुछ रहेगा। ठीक है, वो सब फिल करने के बाद तो आपकी लॉगिन आईडी बन जाएगी। ठीक है, तो वही आपने याद रखना है जो आपने यहाँ पे लॉगिन आईडी बनाया था और वो पासवर्ड बनाया था, तो आगे यहाँ पे आ, इसमें आगे क्लिक करना है आपने साइन इन करके। ठीक है, तो आपने लॉगिन पे क्लिक करिए। सपोज़ आपका ये मिस हो जाता है तो ऊपर यहाँ पे दिया हुआ है एक साइन इन, साइन इन का ऑप्शन दिया हुआ है, आप साइन इन पे क्लिक करके वो डायरेक्ट आपको वो, वो खुल जाएगा। ठीक है, तो उसके बाद, अ, लॉगिन, अ, लॉगिन करना आपने, लॉगिन कर दिया। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे एक आपको ऑप्शन देगा कि एक सीक्रेट क्वेश्चन है, जैसे what's your father's middle name, कुछ भी आप रख के इसको सेव कर लेना कि अगर आपको इन केस अगर आपको पासवर्ड मिस हो जाता है, आपको भूल जाता है, तो आप उसको दोबारा रिकवर कर सकते हैं। ठीक है, देन ऊपर, अ, लास्ट वाला कॉलम है, अ, पॉइंट है Exam Registration. ठीक है, Exam Registration, Registration वाला प्रोफाइल पे क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पे आपने प्रोफाइल क्रिएट करना है। अगर आपको पहले एग्ज़ाम दिया है तो येस, अगर नहीं दिया तो नो। यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक कर देना। ठीक है, और यहाँ पे आगे कैंडिडेट प्रोफाइल फॉर्म, तो ये पूरा एक फॉर्म रहेगा जिसमें आपकी डिटेल रहेगी। ठीक है, नाम, ठीक है, आपका address, phone number, email ID, ठीक है, ब-, आपका इसमें नीचे इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे तो नीचे एक और कॉलम रहेगा कि आप कहाँ पे अभी करंटली काम कर रहे हो। ठीक है, उसकी डिटेल रहेगी, आपके एम्प्लॉयर की डिटेल रहेगी, उसकी आपने फिल करनी है।
ठीक है। उसके बाद फिल करने के बाद ये सारी कॉन्टैक्ट डिटेल, एड्रेस, ठीक है, लास्ट में देखो प्रोफेशनल डिटेल लिखा है, क्वालिफिकेशन होगी आपकी, ठीक है, तो वो रहेगी। एम्प्लॉयर है कोई तो उसमें एम्प्लॉयर सेलेक्ट करना है, ठीक है, और लास्ट में सबमिट कर देना है आपने। सबमिट के बाद ये आपका प्रोफाइल सेव हो गया। और अभी आपने ये करना है रजिस्ट्रेशन, ठीक है, licentiate के, Associate के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे वही वहीं पे जाना है Exam Registration में, तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे हमने रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर दिया। रजिस्ट्रेशन के बाद हमने अपना इंस्टीट्यूट चूज़ करना है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम ये नेक्स्ट विंडो खुली, वहाँ पे क्लिक करने के बाद कि सिलेक्ट your institute, तो यहाँ पे मुंबई insurance of India, ऐसे ही Chandigarh insurance of India, Kolkata insurance of India, ऐसे ऐसे हैं। तो आपने एक सेलेक्ट करना है जो आपके नियर बाय पड़ता है। बस इसका कुछ नहीं होता, ये आपका सिर्फ एक तरह से सर्टिफिकेट के ऊपर नाम ही रहता है, ठीक है। वहाँ पे क्लिक कर दिया, वहाँ पे रजिस्ट्रेशन फ़ीस इसकी इतनी रहती है, हम फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करते हैं जब, ठीक है, तो इसका सात सौ फीस है। इसमें पेमेंट पे क्लिक करना है हमने। उसके बाद आ, वो बताएगा कि हाँ जी इतनी फ़ीस है, तो हमने येस पे क्लिक कर देना है। पेमेंट क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन दिखाएगा, ठीक है। ये पेमेंट विंडो खुल गई, पेमेंट गेटवे। यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है credit card, debit card, internet internet banking. तो जो भी हमें सूट करता है वो चूज़ करके हमें पेमेंट कर देनी है, ठीक है। तो पेमेंट सबमिट कर देनी है, ठीक है। और सबमिट करने के बाद हम आगे करेंगे Paper Enrollment, ठीक है। जो पेपर जो सबमिट करने हैं कि कौन सा कौन सा एग्ज़ाम देना है, जैसे licentiate के लिए, ठीक है, जो कंपलसरी एग्ज़ाम है वो हो गए, जैसे एक कंपलसरी है I C zero one principle of principle of insurance and general insurance के लिए I C eleven principle of general insurance, ठीक है, practice of sorry general insurance. तो लाइफ INSURANCE के लिए आई सी ज़ीरो टू। तो वैसे ही हमने यहाँ पे क्लिक करना है Paper Enrollment, पहले exam registration, then paper enrolment, then professional examination, ठीक है। उस पर क्लिक करने के बाद ये आप पढ़ लेना इसको पॉज करके। Then उस पर हमने सेलेक्ट करना है, हमें सब्जेक्ट ऐड करने हैं, जैसे आई सी ज़ीरो वन है, यहाँ पे डबल टू दिया ना, twenty two life assurance underwriting, यहाँ पे क्लिक करके हमें हमारा पहले हमने चूज़ करना है एग्जामिनेशन टाइप। तो licentiate के लिए जैसे हो गया, Associate के हमें ऑनलाइन या ऑफलाइन अपने अकॉर्डिंग चूज़ कर लेना है, तो हमने ऑनलाइन सेलेक्ट करना है यहाँ पे।
ठीक है। एग्जामिनेशन टाइप है, एग्जामिनेशन टाइप चूज़ करने के बाद हमें सब्जेक्ट चूज़ करने हैं। सब्जेक्ट चूज़ करने के बाद लैंग्वेज हिंदी या इंग्लिश, ये दो लैंग्वेज है, तो वो चूज़ करके देन हमें सेंटर चूज़ करना है कि हम कहाँ पे एग्ज़ाम देना चाहते हैं, तो हमारा सेंटर कौन सा रहेगा। तो हमें नियरेस्ट सेंटर जो पड़ेगा हमें सर्च करके वो चूज़ कर लेना है, ठीक है। तो ये सेंटर ऑलमोस्ट हर एक सिटी में अवेलेबल है, तो आप नियरेस्ट जो भी आपको पड़ता है तो वो चूज़ कर लेना। Date time, starting date time वो चूज़ करके यहाँ पे फ़ीस आएगी तो वो कर लेना, ठीक है, सेलेक्ट। और साथ के साथ यहाँ पे ऑप्शन आता है study material, e learning. Study material hard book और ई लर्निंग दो रहेंगे। तो अगर आप स्टडी हार्ड बुक पे क्लिक करते हैं तो आपको बुक मिलेगी बाया पोस्ट। जो आपने प्रोफाइल में एक जो एड्रेस डाला था, पिन कोड डाला था, ठीक है, तो उस पर वो आपका हार्ड बुक जाएगी, ठीक है। हार्ड बुक मीन्स के बुक जाएगी पूरी फुल पेजेस वाली, तो वो उस एड्रेस पे जाएगी जो आपने प्रोफाइल में पीछे डाला था, ठीक है। ई लर्निंग में आपको वो पीडीएफ भेजेंगे या कुछ रहेगा वो ईमेल पे, वो आपके अकॉर्डिंग है। हार्ड बुक की कॉस्ट थोड़ी सी ज़्यादा रहेगी और ई बुक लर्निंग की कॉस्ट थोड़ी सी कम रहेगी। तो हमने ऐड सब्जेक्ट कर देना है तो टोटल अमाउंट यहाँ पे हमारी शो हो जाएगी। उसके बाद जो जो हमने सेलेक्ट कर लिए, तीन licentiate वाला तो तीन सेलेक्ट कर लिए, प्लस हमारी रजिस्ट्रेशन फ़ीस होएगी, ठीक है। तो सब कुछ ऐड करके तो हमारा जो भी रहेगा तो हम उसमें पेमेंट पे क्लिक कर देंगे। ऐड करने के बाद सारे सब्जेक्ट ऐड कर लिए तीनों, मानो इन्होंने तो दो किया, हमने तीन licentiate में तीन हो गया, Associate में जितने हम चूज़ करना चाहते हैं मिनिमम सिक्स है ना, टू फिफ्टी क्रेडिट्स चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंग हम क्रेडिट्स के अकॉर्डिंग वो उसको चूज़ कर लेंगे। देन पेमेंट पे क्लिक कर देंगे। पेमेंट पे क्लिक करने के बाद हमारे हमें कंफर्मेशन पूछेगा येस या नो। पूरा पेमेंट पे वो टैक्स वगैरह हमें शो करेगा कितना इतना आपके चार्जेस बनते हैं, तो उस पर येस पे हमें क्लिक करना है। तो और पेमेंट तो वैसे ही है, payment credit card, debit card, internet banking अपने अकॉर्डिंग हमें वो पेमेंट कर देनी है। पेमेंट करने के बाद आपको एक, एक एकदम से जैसे हमने पे, आपने पेमेंट डन कर दी तो साथ ही साथ आपको मोबाइल पे भी मैसेज आएगा कि हाँ जी आपकी पेमेंट कंप्लीट हो गई है, ठीक है, और आपका रजिस्ट्रेशन कंफर्म हो गया है। रजिस्ट्रेशन कंफर्म होने के बाद भी आपका यहाँ पे काम ख़त्म नहीं होता, तो आगे थोड़ा सा और रहता है कि आपने स्लॉट बुकिंग वगैरह करनी है, ठीक है। स्लॉट बुकिंग पे के बाद वो आपका फुल डन हो जाता है रजिस्ट्रेशन। स्लॉट बुकिंग क्या है हम इसमें बात करते हैं आगे। जैसे हमने रजिस्ट्रेशन कर दिया, तीन यहाँ पे कॉलम वन में दिया है, स्टेप एंड डिटेल्स लिखा है। स्टेप एंड डिटेल में one two three and four दिया हुआ है एंड फिफ्थ, ठीक है। तो वन में है registration for new candidate, subject enrolment, जो हमने रजिस्ट्रेशन कर दिया, सब्जेक्ट इनरोलमेंट कर दी, सेंटर सेलेक्ट कर दिया, ठीक है। तो हमें एक चांसेस मिलेगा सब्जेक्ट चेंज करने के लिए, वो सिर्फ डेट्स में हमें उसी डेट्स में करना है, छः जनवरी से लेके तेरह जनवरी, और फॉर मार्च एग्जामिनेशन के लिए, जून में एग्जामिनेशन के लिए वो सिक्स अप्रैल से फिफ्टीन अप्रैल, ठीक है, टू थाउजेंड ट्वेंटी वन। तो उसमें ये एग्जामिनेशन डेट्स दिए हुए हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग हमें चलना पड़ेगा। तो वहाँ पे यहाँ पे अभी मार्च एग्जामिनेशन के लिए दो फरवरी ठीक है, से आठ फरवरी तक का। स्लॉट बुकिंग हमें इसके बीच ही करनी है, अगर हमें मिस कर दिया तो हम रह जाएंगे उस एग्जाम एग्जामिनेशन को क्लियर करने के लिए, हम रजिस्ट्रेशन कंप्लीट नहीं होएगा। स्लॉट बुकिंग होता क्या है? स्लॉट बुकिंग है कि स्लॉट बुकिंग में हमें सेंटर बुक करना पड़ता होता है और टाइम एग्जामिनेशन का सेलेक्ट करना है। जैसे एग्जामिनेशन थर्ड कॉलम है, एग्जामिनेशन डेट दी हुई है, Saturday Sunday Saturday Sunday, six six March, seventh March, thirteen March, fourteen March, ठीक है। तो वैसे जो डेट्स दी हुई हैं उसी अकॉर्डिंग हमें वो एग्ज़ाम सेलेक्ट करने हैं। उस डेट के अकॉर्डिंग टाइम पीरियड सेलेक्ट करना है कि कितने बजे एग्ज़ाम देना, दो बजे, साढ़े ग्यारह, साढ़े दस, आठ बजे, कितने बजे, साढ़े आठ, कितने बजे वो टाइम सेलेक्ट करना है। स्लॉट बुकिंग करने के बाद उसके बाद एक हॉल टिकट आती है। हॉल टिकट हमारा क्या है, एक एडमिट कार्ड, रोल नंबर है जैसे, तो वो रोल नंबर जनरेट हो जाता है स्लॉट बुकिंग के बाद ही, तो उसके अकॉर्डिंग हम एग्ज़ाम देने जाते हैं, ठीक है। तो यानी कि ये जो डेट्स हैं, जैसे हाँ साल में चार बार एग्ज़ाम होते हैं, मार्च में, जून में, सितंबर में और दिसंबर में। उस इनकी अगर मानो हम मार्च में वो करवाना चाहते हैं तो हमें अपना प्रोसेस छः जनवरी से स्टार्ट करना होगा। अगर जून में एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो छः अप्रैल से स्टार्ट करना होगा। अगर सितंबर में एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो छः जुलाई और दिसंबर में छः अक्टूबर से स्टार्ट करना रहेगा, ठीक है। तो इसके हमें इसी टेबल के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा, ठीक है।